हाँ तो भाई क्या हाल चाल सबके, उम्मीद करता हूँ बढ़िया हो गए, खासकर तो Puneri Paltan के फैंस के। और दूसरी तरफ हरियाणा वालों, आपको बधाई भाई, आपकी टीम जो है वो पहली बार फाइनल खेल रही। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ आज के हुए सेमीफाइनल मुकाबलों के नतीजों को लेकर के। देखिए, पहला मैच हुआ पुणेरी पलटन और पटना पायरेट्स के बीच में, जहां पे पटना पायरेट्स बुरी तरीके से हारी है। ऐसा वैसा नहीं, सत्ताईस इक्कीस के स्कोर से पुणेरी पलटन ने पटना पायरेट्स को रौंद दिया है। दूसरे सेमीफाइनल की बात करते हैं, एज प्रेडिक्टेड कहा जा रहा था मुकाबला क्लोज जाएगा, क्योंकि जयपुर पिंक पैंथर्स भी बढ़िया फॉर्म में चल रहे थे, डायरेक्ट सेमीफाइनल में क्वालिफाई हुए थे। वहीं हरियाणा स्टीलर्स गुजरात को बुरी तरीके से हरा करके आ रहे थे एलिमिनेटर मुकाबले में, और जिसका नतीजा यहां पर देखने को मिला। और मनप्रीत पाजी लगातार कहते हुए आ रहे हरियाणा स्टीलर्स की कोच की इस बार ट्रॉफी से कम कुछ भी नहीं, और उनकी बात अभी तक तो सही साबित हो रही। उनके और ट्रॉफी के बीच में केवल अब कोई है तो वो है पुणेरी पलटन, उन्हें हराना पड़ेगा। यानी कि PKL season 10 का फाइनल और उनके फाइनलिस्ट जो है वो तय हो चुके हैं। पीकेएल के दोनों फाइनल फाइनलिस्ट हमें टीमें हमें मिल चुकी हैं। पहली है पुणेरी पलटन जो पटना पायरेट्स को सेमीफाइनल में हरा करके आ रहे हैं, और दूसरी की बात करें तो दूसरी है वो है हरियाणा स्टीलर्स, जिन्होंने जयपुर पिंक पैंथर्स को हराया। अब जयपुर पिंक पैंथर्स के हारने की वजह क्या है वो तो साफ तौर पे आपको दिख रहा है कि भाई अर्जुन देसवाल वो एकमात्र खिलाड़ी रहा जो अकेला चला। अर्जुन देसवाल के अलावा कोई खिलाड़ी और यहाँ पे चलता हुआ नजर ही नहीं। अगर मैं अर्जुन देसवाल की बात करूँ तो अर्जुन देसवाल आज के मुकाबलों में चौदह पॉइंट हासिल करे अर्जुन ने, जबकि भवानी राजपूत और वी अजीत कुमार इनमें से कोई नहीं चला है। केवल यह भवानी राजपूत ने तीन पॉइंट लिए और वी अजीत कुमार ने एक। वहीं दूसरी तरफ अगर मैं बात करता हूं तो विनय बढ़िया काम किया हरियाणा की तरफ से, विनय ने ग्यारह पॉइंट हासिल करे। विनय के साथ साथ में शिवम पटारे सात पॉइंट उन्होंने भी लिए। और वहीं हरियाणा का डिफेंस भी बढ़िया चला, उन्होंने भी पूरे मुकाबले में ग्यारह या बारह टैकल पॉइंट भी हासिल करे, जो कि काफ़ी बढ़िया बात रही। वहीं पुणेरी पलटन की बात करते हैं, पलटन की तरफ से सादुलू ने हाई फाइव जड़ा। सादुलू की बात करें तो उन्होंने पांच टैकल हासिल करे। असलम इनामदार ने भी बढ़िया काम किया, असलम ने कुल मिलाकर के सात पॉइंट हासिल करे हैं। अवनीश नटराजन की जोड़ी भी चली, अवनीश नटराजन और संकेत सावंत की कवर्स की जोड़ी भी चली, उन्होंने भी तीन तीन टैकल पॉइंट हासिल करे। कुल मिलाकर के बढ़िया योग रहा दोनों मुकाबले। और पटना पायरेट्स के फैंस का दिल टूटा है कि भाई पटना पायरेट्स उन्होंने मुकाबला गंवा दिया। वजह यह रही कि सचिन पाँच पॉइंट हासिल करने के बाद चोटिल हो गए, उसके बाद उनकी मैट पे वापसी नहीं हो सकी। वहीं दूसरे रेडर की अगर बात करें वो थे मंजीत दहिया और सुधाकर एम, वो चले नहीं। और बात करें अगर यहाँ पर हम संदीप कुमार की, तो संदीप कुमार भी ने भी वैसा कुछ खास किया नहीं जिसकी वजह से वो मुकाबला जीत सकते हैं। और कुल मिलाकर के इक्कीस पॉइंट के स्कोर पर ही रोक दिए गए पटना पायरेट्स वाले। पटना का स्कोर जो है वो इक्कीस पॉइंट्स का ही रहा, उसके आगे नहीं बढ़ सके। तो अब बात कर लेते हैं कि भाई फाइनल में क्या कुछ होने वाला है। तो देखो पुणेरी पलटन पहुंच गई है फाइनल में, उनका सामना किससे होगा? हरियाणा स्टीलर्स से। हरियाणा स्टीलर्स भी काफ़ी मजबूत है, पुणेरी पलटन भी काफ़ी मजबूत है। ये वीडियो केवल छोटा सा रहने वाला है, इसमें मैंने यही बताया कि भाई क्या कुछ हुआ सेमीफाइनल में और फाइनलिस्ट टीमें कौन सी हैं। तो आपको क्या लग रहा है आप कमेंट सेक्शन में बता दीजिए कि क्या कुछ होने वाला है। बाकी सेमीफाइनल मुकाबले कैसे हुए, मजा आया या नहीं आया, आप वो भी कमेंट करके बता सकते हैं। और बाकी स्ट्रीम और हमारे चैनल पर आपको स्ट्रीम भी देखने को मिल जाएगी फाइनल की। और जाते जाते आपसे एक रिक्वेस्ट है कि भाई इस वीडियो को लाइक कर लीजिएगा और चैनल को जिन्होंने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ यार क्या कर रहे हो, चैनल को सब्सक्राइब करो।